स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे VFX clean plates के बारे में। तो आइए समझते हैं, और ये समझिए मैं टूल नहीं बताने वाला हूँ, ये आइडिया आपको देना चाहता हूँ ताकि आप जब ये सब टूल देखें तो आपको समझ में आए कि हो क्या रहा है। तो समझिए ज़रूरत क्या है, ज़रूरत ये है आपको समझिए कि बहुत सारा चीज़ ऐड करना किसी भी सीन में, जैसे ये एक सीन चल रहा है, यहाँ पे मैंने एक लोगो ऐड कर दिया, ये बहुत आसान है, लेकिन यहीं पे कुछ सब्ट्रैक्ट करना रहे बैंड बज जाने वाली, इम्पॉसिबल। जैसे कि मैं वो यहाँ हाथ रखता हूँ, इसको अगर आपको किसी को स्क्रीनशॉट लेके बोलते हैं कि भैया ये हटा दो, बैंड बज जाएगी, क्योंकि उसको यहाँ पेंट करना पड़ेगा कि क्या था, और ये कभी भी ढंग से नहीं हो पाता। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि चीज़ों को जोड़ना, मतलब ये फ्रेम है, इसके ऊपर कुछ जोड़ देना, बच्चों को खेलने का चाहिए, चाहे आप शार्क ही जोड़ दें, जोड़ना बहुत आसान होता है, लेकिन हटा पाना पॉसिबल नहीं है, आपको तिगड़म करना पड़ेगा और कभी ढंग का नहीं है। ये सबसे ख़राब एग्जाम्पल है, बट इसीलिए इसको यहाँ दिखाया है। तो वही समझिए कि जैसे अगर आप एक कैरेक्टर को शूट करते हैं, घोस्ट का इफेक्ट देना चाहते हैं, आप उसकी ओपेसिटी को नहीं कंट्रोल कर सकते क्योंकि पीछे वाला कुछ है ही नहीं, camera में रिकॉर्ड नहीं हुआ तो दिखाएगा क्या। तो यही सब समस्या को सुलझाने के लिए हम लोग Clean Plate इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम लोग को बार-बार ज़रूरत पड़ता है पोस्ट प्रोडक्शन में चीज़ों को हटाने का। ये तो बहुत वियर्ड एग्जाम्पल है, लेकिन जैसे आप घोस्ट है तो घोस्ट में यानी हमको ओपेसिटी घटाना, हमें हटाना पड़ेगा तभी ना पीछे का चीज़ दिखेगा। वो कैसे करेंगे आप? Clean Plate के बिना ये नहीं किया जा सकता है, तो समझना बहुत ज़रूरी है। वायर रिमूवल, जितने भी आप स्टंट्स देखते हैं सब में वायर लगा रहता है। खासतौर पर अगर आप किसी जवान, अ, बंदे या बच्चों को देखें, या बच्चे तो या बड़ों को भी आप देखेंगे कि वो इसके बालकनी के आसपास है, चांसेस है कि उनके पीछे तार लगाया गया है सेफ्टी के लिए, तो वो सब हटाने के लिए भी चाहिए। बिल्डिंग डिस्ट्रक्शन, यानी कोई भी चीज़ उड़ता है, जैसे कि मैं यहाँ हूँ और आपने मेरा पुफ कर दिया ये सर, ठीक है, तो पीछे वाला एरिया दिखना चाहिए, तो उसके लिए भी आपको Clean Plate की ज़रूरत पड़ेगी। तो वही समझिए। और Clean Plate अगर ना हो, कई बार होता है कि शूटिंग के टाइम में, आ, मतलब जो VFX सुपरवाइज़र है वो नहीं कैमरामैन से ठीक से बात करा, सीन की जब प्लानिंग की गई मिस हो गया या नहीं ध्यान दे पाए, तो उसको पेंट करना पड़ता है जा जाके, और वो बहुत ही, आ, मतलब टीडियस प्रोसेस है। और कोशिश करेंगे कि वो, आ, अगर बहुत लंबा सीन है तो उसको बोल दिया जाए नहीं भाई शांति से शूट करो, रीशूट करो सब चीज़ें, क्योंकि सारा चीज़ का लाइटिंग चेंज होगा, इसीलिए पूरा रीशूट किया जाएगा। नहीं तो पेंट करना सिर्फ कुछ ही देर के लिए पॉसिबल है और जनरली किया भी नहीं जाता क्योंकि अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। कर सकते हैं, मतलब कुछ नहीं है तो आप करोगे क्या, लेकिन जनरली Clean Plate के पीछे भागते हैं। तो अब समझते हैं इसका LOGIC क्या है। तो LOGIC यह है कि आप दो हिस्सा लेते हैं, एक होता है आपका स्टैटिक प्लेट, एक होता है डायनेमिक लेयर। तो स्टैटिक, ये आपका स्टैटिक रहेगा, यानी इसको आप छेड़ने वाले नहीं हो, इसके ऊपर आपका जो कैरेक्टर है वो इंटरेक्ट कर रहा है। अब रहा बात कि इसे आप शांति से, कुछ नहीं, आप इसे मतलब जो भी आपका वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है उसके ऊपर डालिए, इसका ओपेसिटी घटा दीजिए, हो गया, घोस्ट इफेक्ट खत्म sir, take it and go. यही है LOGIC Clean Plate का। Clean Plate है, उसके ऊपर कुछ भी लगाइए, उसके ऊपर आप क्लोनिंग इफेक्ट लगाएं, उसके आपको जो लगाना है लगाइए, आधा काम वहीं से खत्म हो जाता है। और क्लीन, ये जो मतलब ये Clean Plate रहता है उसको जितना साफ हो सके उतना रखना होता है।
और इसके ऊपर आप पोस्ट प्रोडक्शन में ऐड करते जाते हो चीज़ चीज़ चाहिए। अब रहा बात की ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही एलिमेंट हो, हो सकता है बहुत सारे और एलिमेंट हो, जैसे कि गाड़ी के जब कोई सीन रहता है तो कई बार स्टंट्स जो किए जाते हैं वो रिग पे किए जाते हैं, यानी कि गाड़ी आ गई यहाँ पे एक ज़मीन के अंदर कुछ लगा हुआ है जो गाड़ी को रोक देगा, ठीक है। तो और मान लीजिए उसको दिखाना है दूसरी गाड़ी से क्रैश करना है, ज़रूरी नहीं कि दो गाड़ी एक्चुअली ला के क्रैश कराएं, वो आराम से ऐसा कर सकते हैं कि एक सीन में एक को प्लेट ले लिए, दूसरा में दूसरा प्लेट ले लिए, तीसरा में ऐसे ऐसे करके चार पाँच तो प्लेट लेंगे, पोस्ट प्रोडक्शन में उसे जोड़ देंगे, और जोड़ेंगे भी क्या, ओवरलैप ही कर देंगे, इसे कहते हैं कंपोजिटिंग, और आपको लगेगा कि बहुत बड़ा सीन हो गया। तो इसीलिए कई बार बहुत सारे परत शूट किए जाते हैं कि अच्छा एक्टर ऐसे शूट करेंगे, ये ऐसे शूट होगा, पार्टिकल इफेक्ट के लिए अलग से भी लगाया जाता है। और ये काम आपका VFX में भी होता है, यानी कि मैं तो आपको स्पेशल इफेक्ट के लेवल का बता रहा हूँ, लेकिन अगर मतलब आप सीजी में काम करें, सीजी में भी यही होगा कि आप परत दर परत लगाएंगे ताकि जब फाइनल कंपोजिटिंग किया जा रहा है एडिटर कंट्रोल कर सके। क्योंकि कई बार होगा कि अरे यार स्मोक इफेक्ट यार फील नहीं दे रहा है, फील नहीं आ रहा है, तो उसको चेंज कैसे करें? अगर आप सारा को फाइनल बेक कर देते हैं छेड़ नहीं पाएंगे, तो इसीलिए ये सबको लेयर में ही रखा जाता है। और बैकग्राउंड हमेशा आपका बेस लेयर रहेगा ताकि आप कुछ भी मिटाएं कुछ भी हटाएं, बैकग्राउंड आपका हमेशा दिखना चाहिए। तो वही सब इसी प्रोसेस को हम लोग कंपोजिटिंग कहते हैं। और इसका यही मतलब बेसिक LOGIC यही है कि एक स्टैटिक बेस रहता है, उसके ऊपर आपको जो करना कीजिए और सब लेयरिंग के तौर पे आप करते जाते हैं। जैसे कि यहाँ एक्सीडेंट स्टंट हो रहा है, ये मैट्रेस तो ऑब्वियसली आप रोड पे नहीं दिखाओगे ना, तो रोड का एक Clean Plate आप क्लियर हो गए, वो वहाँ पे पेंट रहेगा और इरेजर से आप इसे मास्क कर दोगे। तो यही। और बाय the way ये नेगेटिव के टाइम से किया जा रहा है, जिसे आप लोग रोटोस्कोपिंग करते हैं, वही समझिए कि मतलब इसके ऊपर आराम से दूसरा नेगेटिव से आप प्रोजेक्ट करके काम कर सकते हैं। तो LOGIC वही है कि एक क्लीन रहता है, उसके ऊपर आप चीज़ डालते हैं और वो चीज़ हटा देते हैं जो आप नहीं चाहते। जैसे कि आप चाहते हैं ये एक्टर दिखे बल्ले बल्ले, ये नहीं चाहते, हटा दीजिए। यही है LOGIC, यही होता है। आप कैसे करते हो वो अलग बात है, लेकिन होना यही है कि आप एक बेस देते हो जिसके ऊपर आप पेंटिंग कर सकते हो, खासतौर पर मास्किंग। अब बात करते हैं Motion Control का। तो Motion Control का ये समझिए कि जो मैंने बता रहा हूँ वो स्टैटिक के लिए काम करेगा, यानी कि camera आपने ट्राइपॉड पर रख दिया बल्ले बल्ले, लेकिन क्या होगा अगर camera मूव कर रहा है, कुछ नहीं कर पाएंगे आप, लटक जाएंगे। तो उसी का सोल्यूशन के लिए Motion Control सिस्टम बनाया गया है, यानी कि camera को आप सीएनसी में रखते हो, यानी कि जिसका मोशन जो है, जैसे मान लीजिए वो ऐसे करके जा रहा है, इसे आप रीक्रिएट कर सकते हैं, मतलब एक बार, दो बार, पच्चीस बार, जितना आपको ज़रूरत है, जितना आपको शॉर्ट लेयरिंग करना है उतनी बार कर सकें। और वही समझिए। और इसमें camera का सबसे बड़ा बात वही होता है कि ये camera का जो मोशन है ये रिपीट कई बार किया जा सकता है, यानी कि जितनी बार आपको ज़रूरत है शूट डिज़ाइन करने टाइम हिसाब लगा लीजिए। देखो भैया पाँच प्लेट चाहिए तो पाँच बार इसको अगर आपको चलाना है, ये पांचों बार exact speed, velocity, acceleration, angle, lens focus, lens aperture, हर चीज़ सेम रख के रिपीट कर पाएगा। इसी को कहते हैं। और इसे आप एज ए मैक्रो रिकॉर्ड करवाओगे, यानी कि जब सीन शूट हो रहा है तो आप एक बार रिकॉर्डिंग कर लोगे कि भैया ऐसे हम चाहते हैं, मतलब डायरेक्टर Photography देख लेगा कि हाँ भाई सीन का फ्रेमिंग सही हो रहा है, उसको रिकॉर्ड किया जाएगा, ठीक है ये सीन हमें चाहिए। अब रोबोटिक्स जो है, चाहे वो रोबोटिक आर्म हो चाहे वो रोबोटिक गिम्बल सिस्टम हो, वो सारा उसे मैक्रो के तौर पे स्टोर करता है और उसे रीप्ले करता है। तो आप एक चीज़ करते हो रीप्ले, दूसरा चीज़ करते हो रीप्ले, तीसरा चीज़ करते हो रीप्ले, ऐसे ऐसे करके आप करते जाते हैं। और इसको करने के लिए बहुत तिगड़म तिगड़म चाहिए, चाहे सस्ते में आपको सिर्फ रोबोटिक आर्म मिल सकता है, चाहे तो camera ट्रैक भी लगाया जा सकता है, यहाँ पे बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट को कैप्चर कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा मोशन देना चाहते हैं, क्योंकि मतलब जो आपका आर्म है वो बहुत ज़्यादा मोशन नहीं दे पाएगा, तो आपको ट्रैक्स की ज़रूरत पड़ सकती है। और लेंस कंट्रोल भी करना होता है, क्योंकि तब आप बहुत ज़्यादा डायनेमिक दे पाते हैं। अगर लेंस आपका स्टैटिक है, मोशन ठीक है, लेकिन अगर लेंस जूम इन कर रहा है उस टाइम, जूम आउट कर रहा है, बहुत भयानक फीलिंग आता है। और वही सब करके आप बहुत सारा चीज़ ऐसा कर सकते हो जो पॉसिबल ही नहीं लगे, क्योंकि तब मतलब एक होता है ना कि आपको बस इतना एफर्ट डालना है अपने शॉट में कि लोगों का दिमाग का जो फिल्टर लेयर है, फिल्टर जो कर रहा है, उसको आप बाईपास कर दो, क्योंकि लोगों को पिक्चर एंजॉय करने के लिए आए हैं, वो खुद भी पैसा देके आए हैं, एंजॉय करना चाहते हैं। आप बस उनको एकदम बेसिक लेवल का मत दिखाओ, बेसिक दिखाएंगे उनका फिल्टर पकड़ लेगा, भैया आप बेसिक दिखा रहे हो, हमें मूर्ख बना रहे हो, वो नहीं आप चाहते हो, एफर्ट दिखाना चाहते हो। तो ये Motion Control camera बहुत सस्ते में, मतलब पिक्चर का कॉस्ट देखें उसके हिसाब से बहुत सस्ते में बहुत भयानक कर लेता है। और वही समझिए कि मल्टीपल शॉट सिंगल शॉट के ऊपर ओवरले कर पाते हैं। और पूरा जो आप सुनते हैं ना स्टार वार्स, स्टार वार्स क्यों उतना पॉपुलर है, ये स्टार वार्स में ये तकनीक को ढंग से पिक्चर के लिए अनाउंस किया गया। कितनी बड़ी बात थी ये, जिस टाइम ये किए थे कंप्यूटर नहीं होता था, यानी कि जिसका लोगों ने I L M ने इसको डेवलप किया, उन्होंने माइक्रो प्रोसेसर लेके पीसीबी में, जो पीसीबी भी नहीं होती थी उस टाइम ठीक से, उसमें बना के, मतलब फिजिकली उन्होंने कंप्यूटर बनाया, इसीलिए ये उतनी बड़ी बात थी। उस टाइम ऐसा नहीं था ओ मैं यहाँ से सी एन सी कंट्रोलर ले लूँगा, यहाँ से मोटर ड्राइवर ले लूँगा, यहाँ से ये ड्राइव, कुछ नहीं था, तब किया था इन्होंने, इसीलिए इतनी बड़ी बात थी। जो बार बार मतलब आज के जनरेशन को नहीं पता कि ये कितना पुराना चीज़ है और कितनी बड़ी बात थी। और इसके बाद से ये कॉमन हो गया है, आजकल हर पिक्चर में इस तरह के रिग इस्तेमाल होते हैं। जो Motion Control आप सोचते हैं पिक्चर में Motion Control, Motion Control यही है एक camera को, मतलब ताकि आप प्लेट के ऊपर प्लेट आराम से ओवरले कर सकते हैं और बहुत कॉम्प्लेक्स सीन को बिल्ड कर सकते हैं, जो, अ, मतलब अगर आप सीजी में ट्राई करें बहुत खर्चा होगा। तो यही Motion Control यही होता है, इसीलिए स्टार वार्स को इतना ये मतलब एज ए रिस्पेक्ट देखा जाता है कि भाई वो इतना बड़ा चीज़ इतना जल्दी कर दिया। और इसीलिए अभी भी अगर आप Star Wars, original Star Wars देखें जो, अ, टेम्पर नहीं किया गया है सीजी से, लगता है मतलब ठीक है, मतलब आप देख रहे हो ना, आप खो जाओगे पिक्चर में। और मेन वही चाहिए, ऐसा कोई नहीं बैठकर मैं एनालाइज कर रहा हूँ, वो किसी को नहीं करना है, बस दिखना चाहिए कि एफर्ट है और बहुत अच्छा एफर्ट दिखता है। और जिस टाइम निकाला गया था, आजकल हम लोग थोड़ा डिसेंसिटाइज हो गए हैं, लेकिन जिस टाइम निकाला गया था लोग हिल गए कि भैया ये क्या आपने दिखा दिया। यही होता है Motion Control का फ़ायदा। अब फिर बात करते हैं CGI लेयर का। तो बात ये होता है कि जब आपका कुछ रिक्वायरमेंट कुछ ज़रूरत से ज़्यादा हो, जैसे कि ये शाहरुख खान का जो पिक्चर बनाया गया ज़ीरो, उसमें अब बात है कि पूरा शाहरुख खान को छोटा करना चाहते हैं। अब बात है शाहरुख खान थोड़े मतलब लंबे, जितना मतलब पिक्चर में छोटा दिखाया वो तो बहुत छोटे थे, तो बात है कि कैसे किया जाए। ये सब जगह पे आप प्लेटिंग का इस्तेमाल करके सिर्फ ये करते हो, आम, मतलब एक तो टेम्पलेट बना रहे हो जो CGI आर्टिस्ट को दोगे और CGI आर्टिस्ट इसे रिक्रिएट करेगा। लेकिन ये समझना बेहद ज़रूरी है, ये रास्ते पे चलना कि मैं CGI में करूँगा, आ, बहुत महंगा और बहुत टाइम खाता है। और ऐसा नहीं होता है आप पैसा देके जल्दी कर सकते हैं, क्योंकि सबको रेंडर फार्म लगते हैं, रेंडर फार्म को रेंडर करने में टाइम लगता है। आराम से आपको हो सकता है कई कई दिन का रेंडर होगा और उसको कई बार फेंकना भी पड़ेगा कि नहीं ये लाइटिंग गलत रेंडर हो गया, ये सेटिंग ज़्यादा है, करना पड़ता है, टाइम लगता है और पैसा तो बहुत लगता है। रेंडर फार्म कोई चिल्लड़ छुट्टा चीज़ें नहीं है, बहुत महंगा लगता है। लेकिन इसमें Motion Control प्लेट बहुत ज़रूरी है। जैसे कि ये पूरा पिक्चर जो है इसमें आप देख रहे हैं सब जगह पे मोशन कंट्रोलर ट्रैक्स लगाए गए थे, सब चीज़ को शूट किया गया। और कई बार ये समझिए कि अरे जब सीजी बना रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, उतना मेहनत क्यों कर रहे हैं। बात यह है कि आप अगर इस तरह का आर्टिस्ट दे देते कि देखो वहाँ पे जो मतलब प्लेटफॉर्म था उसमें गड्ढा रखे थे ताकि शाहरुख खान का आई लेवल जो है वो सलमान खान से मैच करे, मतलब कि कहाँ देख रहे हैं वो दिखे। ये डेटा जब आप देंगे किसी CGI आर्टिस्ट को, देखो इसका यहाँ होना चाहिए, आंख यहाँ देख रहा है, वो उसको रिक्रिएट कर सकता है। और मैं बार बार क्लियर करना चाहूँगा, CGI मैजिक नहीं होता। आप अच्छा डेटा डालेंगे, बम बम आउटपुट निकलेगा, कचरा डालेंगे कचरा ही निकलेगा। वो आर्टिस्ट मैजिक नहीं जानते हैं, उनको आप देखो, देखो भैया यहाँ सीन ऐसा था, यहाँ का लाइटिंग ऐसा था, यहाँ ऐसे ऐसे लोग रिएक्ट कर रहे थे, ये दे दीजिए CGI आर्टिस्ट बोलेगा भाई हम संभाल लेंगे, अठारह भाई संभाल लेगा। आप ये दीजिएगा उनको कि हाँ ये हमारा प्लेट्स हैं, ये ऐसे हैं, रेफरेंस है कि जीरो पिक्चर में आधा से ज़्यादा जो सीन लिया गया था रिक्रिएट किया गया था, तो भी प्लेट्स उतने क्यों खींच रहे थे, क्योंकि वो जैसे आर्टिस्ट को दे दिए कि देखो भैया ये ऐसा दिखना चाहिए, आर्टिस्ट बोलेगा हम संभाल लेंगे। आर्टिस्ट को पता है कि वहाँ लाइटिंग का रिफ्लेक्शन कैसा हो रहा था, कैसा इंटरेक्शन था सीन, वो तुरंत रिक्रिएट कर सकता है। जैसे मैं बार बार एग्जांपल देता हूँ आपको कि टॉप गन बहुत अच्छा है, क्यों? क्योंकि उन्होंने फाइटर जेट में एक्चुअल किया। अब वो फुटेज आप दिखा दीजिए कि रियल फाइटर जेट ऐसा दिखता है, CGI आर्टिस्ट बोलेगा मैं संभाल लूँगा, क्योंकि उसे पता है कि ऐसा फाइटर जेट दिखता है, ऐसा ही बनाना है, वो गेस नहीं करेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होता है कि Motion Control अगर आप डाल रहे हैं और CGI भी करना है तो भी प्लेट्स पे खर्चा कीजिए, तो भी प्लेट्स पे ऊपर प्लेट लीजिए। कई बार होता है लोग इस पर कंजूसी करते हैं कि प्लेट कौन लेगा, अब बाद में CGI कचरा आता है, उसके बाद लोग बोलते हैं CGI अच्छा नहीं दिखता। CGI में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम आप में है। CGI में कभी प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि CGI एक टूल है, कचरा डालिएगा कचरा निकल जाएगा। तो ये समझिए। और इसीलिए मैं कहूँगा मूवी ज़ीरो जो है, पिक्चर कैसा भी हो, पिक्चर आप हटा दो, पिक्चर आप हटा दो, सही में हटा दो, लेकिन पिक्चर का जो VFX है जेन्युइनली बहुत अच्छा है। मतलब <laughs> रावण भी एक्चुअली बहुत अच्छा था सीजी के मामले में, लेकिन मतलब स्टोरी एक्चुअली स्टोरी भी बहुत अच्छा था। अगर वो छमक छल्लो गाना हटा देते ना और बच्चों को मार्केट करते, पिक्चर गर्दा उड़ा देते, लेकिन छमक छल्लो डाल दिए, भैया बोलते ना बच्चों के लिए पिक्चर है, और छमक छल्लो हटा दीजिए, बच्चों को देखने लायक कर दीजिए, गर्दा उड़ा देता पिक्चर, क्योंकि जेन्युइनली अच्छा था। मतलब मैं थी, मतलब समझिए हम लोग एक मॉल में थे अपने फ्रेंड्स सबके साथ, उस टाइम मैं सी जी आई ये थ्री डी आर्टिस्ट था उस टाइम, मतलब लिटरली सीन में चल रहा था, सब लोग पूछे कौन सीन चल रहा है, रावण का सीन चल रहा था, इतना अच्छा उन्होंने शूट किया था। मैं भाई छमक छल्लो डाल दिए, बस वो गाना हटा दें, उसे बच्चों के लिए कर देंगे और सीधा बोले कि बच्चों के लिए पिक्चर हमने बनाया है, मेहनत, बिग बजट, गर्दा उड़ा देते हैं। और अच्छा था, जेन्युइनली अच्छा था, not the latest and greatest but अच्छा था। तो यही समझना जरूरी होता है कि एफर्ट आप डालिएगा, फुटेज मिलेगा, स्टोरी की जिम्मेदारी हम नहीं लेने वाले, वो आपकी जिम्मेदारी है। और कई बार लोग उल्टा भी कर देते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई चीज़ के ऊपर इंटरेक्शन दिखाना है और camera आप ज़्यादा नहीं मूव करना चाहते, कोई बात नहीं है। कई बार ऐसा होता है क्योंकि अगर किसी की आंख पे फोकस करना चाहते हैं ना, आप camera ज़्यादा मूव नहीं करना चाहोगे, आप चाहोगे कि कैरेक्टर ऐसा ही रहे लेकिन आँख जो है ऐसे ठीक रख पाते हैं। तो उस केसेस में क्या होगा कि जो आपको प्लेटफॉर्म पे खड़ा किया जाए, जैसे मान लीजिए कोई जेट प्लेटफॉर्म दिखाना चाहते हैं, वो प्लेटफॉर्म को मोशन करने लगेंगे और ये मोशन को तीन चार बार रिक्रिएट करेंगे ताकि उनके ऊपर जो है इवेंट देना, जैसे एक Clean Plate हो जाएगा, एक प्लेट होगा जिसमें बूम हो रहा है, एक प्लेट होगा जिससे आप गिर रहे हैं, ये सारे को कंपोजिटिंग के टाइम में आ, मतलब ओपेसिटी कंट्रोल कर करके फीलिंग दी जाएगी कि कैसा फीलिंग वो चाह रहे हैं। तो उल्टा भी किया जा सकता है, ज़रूरी नहीं कि आप camera ही मूव करो, आप ऑब्जेक्ट भी मूव कर सकते हो।
अगर आपको ज़रूरत है तो। तो यही होता कोर LOGIC यही है Clean Plate का। आधा से ज़्यादा सीजी इंडस्ट्री इसी पे चल रही है। जो लोग Clean Plate ठीक से कर पाते हैं, मोशन प्लेट ठीक से बना लेते हैं, उनकी सीजी भी अच्छी आती है। जो नहीं कर पाते हैं मार ब्लेम करेंगे कि CGI अच्छा नहीं आता। तो यही है मेन LOGIC Clean Plate का। नीचे मैंने एग्जांपल्स भी दिए हुए हैं जो आप देख सकते हैं, उससे काफ़ी अच्छा सीख हँसी मिलेगा, सीखने को मिलेगा काफ़ी चीज़। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Clean Plate का लोचा क्या है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आपसे कहूँगा डिसलाइक कर दीजिए, डिसलाइक दो बार दबाइए, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि हर कमेंट, कमेंट लिखें, क्योंकि मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।